कुर्ति देव हिंदी टैपिंग में बहुत सारे आल्ट कोड होते हैं इतने आल्ट कोड याद कर पाना किसी के लिए भी एक बहुत मुश्किल टास्क होता है तो मैंने इस वीडियो में आपको किवल 9 आल्ट कोड बताए हैं अब इससे शब्द कौन-कौन से बनते हैं इससे शब्द बनते हैं जैसे आंक, टांग और अगला शब्द जैसे मैं बता देता हूँ एक टाइप करके और आल्ट कोड लगाने का सही तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ अब जैसे एक शब्द है पांच तो पांच शब्द हम कैसे टैप करेंगे पहले पा बनाया, आकी मतला लगाई अब आल्ट कोड लगाएंगे चंदरबिंदू बनाने के लिए तो आल्ट कोड कैसे लगाते हैं देखिए, लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से आप आल्ट की प्रेस करेंगे और राइट हैंड में 0,1,6,1 इस तरह से कीबोर्ड को देख करके आराम से आल्ट कोड लगाएंगे और यहां से फिंगर पहले हटाएंगे अगेन बता दे रहूं मैं नमग पैट से finger को पहले हटाना है और उसके बाद जो यह आल्ट की प्रेस की थी इसको सबसे end बें हटाना है यहांते फिर हटाएंगे जैसे ही आप यहांसे आल्ट की को छोड़ेंगे आपका यहां पर कोड लग जाएगा यह तरीका होता है alt code लगाने का अगर आप ऐसा करते हैं कि alt key को यहां से press करके यहां से लगाकर alt code लगाते हुए और इससे पहले ही alt key छोड़ देते हैं और यहां तक आपका code complete नहीं हो पाता है तो आपका alt code नहीं लग पाएगा अगर आपका alt code नहीं लगेगा तो आपके एक दो second waste हो जाएंगे और typing के time में एक एक second की बहुत value होती है तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि alt code आपका एक ही बार में लगना चाहिए अब जैसे पार type हो गया चन्दबंदू लगा दिया फिंगर हटाई यहां से फिंगर हटाई और फिर गार इस तरह से आपका मांगशब type हो जाएगा इसके बाद जैसे next alt code है आपका alt 0170 alt 0170 में हमारा क्या आता है alt 0170 में हम टा के नीची यह रा बन के आता है अब इसमें पहले हमको टा type करना पड़ता है पहले हमें टा type किया और फिर हम alt code लगाएंगे alt 0170 यहां से आपका टा बन जाएगा टा के बनने के बाद इसमें आकी मातरा, ला और इस तरह से आप ट्रॉली, ट्रक, कुछ भी type कर सकते हैं टा के नीचे रा बना हुआ यानि कि यह code भी पैरागराफ में आता है बहुत सारे पैरागराफ में ऐसे शब्द दिये होते हैं जिसमें टा के नीचे रा बना होता है इस तरह से आप बिना alt code के इसको नहीं कर पाएंगे इसलिए आपको यह alt code याद करना बहुत ज़्यादा जरूरी है इसके बाद इसी में जैसे एक शब्द होता है ट्रामबे तो ट्रामबे जैसे कैसे शब्द करेंगे पहले टा टाइप किया फिर alt code alt 0 1 7 0 यहादा फिंगर के लिए अटा ही फिर यहाँ से अटा ही ट्राफ बन गया और फिर आधमा आकिमात्रा अधमा बाए इस तरह से आप शब्दों को टाइप करेंगे इसमें एक next alt code होता है alt 0 1 9 7 इससे हमारा बड़ा o बन के आता है होता क्या है कि छोटा o बनाने के लिए हम m प्रेस करते हैं index finger से right hand side में m प्रेस करते हैं तो o type होता है लेकिन बड़ा o आपका बन कर नहीं आएगा keyword में तो इसके लिए आपको alt code की जरूत पड़ती है तो alt code आएंगे alt 0 1 9 7 जैसे आप finger आट हैंगे आपका बड़ा o type हो जाएगा और फिर आप कुछ भी type कर सकते हैं जैसे आपने इसमें एक code और लगाया चन्दविंदू के लिए o लिख लिया फिर 4 e इस तरह से आपने उचाई type कर लिया तो उचाई शब्दा आप बिना alt code के type नहीं कर पाएंगे इसलिए आपको इसका भी alt code पता होना चाहिए जो कि होता है 0 1 9 7 बड़े ओका alt code 0 1 9 7 next हमारा alt code है alt 0 2 0 9 तो alt 0 2 0 9 से आपका ये का के नीचे ये वाला रा बन के आता है अब आप इस तरह से भी type कर सकते हैं कि का बनाया पहले और फिर यहां से ये प्रेस कर दिया ये सबसे पहली की नमबर होगी सबसे पहली की से प्रेस करके आप ये रा भी बना सकते है लेकिं ये कभी भी सही position पर नहीं आता है ये हमेशा का के नीचे offset बनेगा तो आपको इसको द्यान रखना होगा ये हमारा का के नीचे जो रा बना होता है ये code से बनता है इसके लिए code काँसा होता है alt 0 2 0 9 इस तरह से आप code लगाएंगे इसमें तो आपका ये सही जगा पर का के नीचे रावन के आ जाएगा अब इसके बाद आप कुछ भी इसमें टाइप कर सकते हैं जैसे क्रपाड अब जैसे शब्द होता है क्रिष्णा तो 80209 क्रावन गया आधाशा और ना इस तरह से क्रिष्णा शब्द भी टाइप हो जाएगा ये कोड और इसके बाद का में ही लगने वाला ये वाला रा का में ये वाला रा लगने वाला ये दोनों इक बहुत जदा इंपॉर्टेंट होते हैं अब इसको हम कैसे बनाते हैं इसके लिए कोड होता है 0216 जाएगा इससे हम शब्द बना सकते है क्रमांक इस तरह से क्रमांक शब्द हमेशा अग्शा क्रियों टो सूरी कर दोता है जैसे क्रीड तो क्रिड़ा के लिए फ्यली हम disқो कई बर कोड़ लगएँगे कभी भी और कॉड़ नी लगाना है हमेशा कीबोड़् देख करके एक ही बार में सही आल्ट कॉड लगाएंगे क्री और फिर ला इस तरह से आपका क्रीड़ा शब्ध भी टाइप हो जाएगा इसमें इसके बाद इसमें अगला शब्ध है अगला कोड है आपका 80217 तो 80217 में आपका क्या आता है 80217 में आधा ता और एक ता आता है अब सब्ध कोपता है कुट्टा पत्ता तो पत्ता कैश साथ टाइप करेंगे छच्टा तो पहले च्छठ 00270 laugh तो यह आदा ता उच्टा बनके कि का प्र पूरा करेंगे एक बर लांकि मातर लगे है तो यह 50 शब्द आपका क Chapo ud चाइबाँ इसके बाद जैसे एक अगला कोड है यह बहुत ज्यादा important कोड है क्योंकि अक्सर हिरदया शब्द और तो हिर्दया ओर ह्राश लगाते हैं, हम 0226, 0226 जब आल्ट कोड लगाएंगे, आल्ट 0226 इस तरह से आल्ट कोड लगाएंगे, तो आपका हिरा टाइप हो जाएगा, और फिर इसमें दा और यह, इस तरह से आप हिरदय को सही से टाइप करेंगे, इसके अलावा जैसे अगला अल्ट कोड है आपका, आल्ट 0228, तो इसमें क्या होता है, आपका आधा ता और का बन के आता है, भक्ति, आधा का और ता बन के आता है, तो यह जैसे हम भक्ति टाइप किया, ऐसे हम एक शब टाइप करते हैं, मुक्ति, तो मा, छोटी यह की मात्रा, छोटी यह की मात्रा, फिर उसके बाद ध्यान रखना है कि इस तरह का जो letter होगा या अक्षर होगा यह हमेशा alt code से बनेगा alt 0228 से आपको इस code को भी बहुत अच्छे से याद करना है alt 0228 भक्ति मुक्ति और शक्ति जैसे शक्ति है शालिखा फिर आधिक छोटी की मतर लगाई फिर alt code लाएंगे alt 0228 इस तरह से शक प्रक्ति शब्द आपका टाइप होगा परग्राफ में यह दिया होता है आपको इसका ध्यान रखना है और alt code को याद रखना है यहां आपका नौमा और आखरी alt code आता है जो की है alt 0204 आपको इस code पर भी बहुत ध्यान देना है इससे उद्देश शब्द टाइप होता है जैसे उट टाइप किया अब alt code लगाएंगे alt 0204 यहां से code लगाएंगे उसके बाद आपका यह आदा दा और पूरा दा बन के आएगा इसके बाद एक ही मत्रा आदा शाह और यह इस तरह से उद्देश शब्द बहुत बाए परग्राफ में दिया होता है आपको उद्दे अगर आपको टाइप करना बहुत ज़्याद मुश्किल होगा आपको आगे चलके परिशानी होगी अगर 9 alt code भी याद नहीं हो पाते हैं तो कम से कम उपर के 5 code चंद बिंदू 061 ट्राफ 070 बड़ा O197 का की नीचे गुमावा रा 209 और का की नीचे यह वाला रा 216 किवल इ देख सकते हैं उसमें मैंने सभी important alt code दिये हैं और उन alt codes में complete हिंदी आपकी हो जाती है alt codes की एक file मैंने description में दे दिये हैं आप उस file को download कर लें चाहें तो उसका print कर लें और उसमें जितने भी alt code मैंने दिये हैं उनको type करने की practice करें practice करने से वो alt codes आपको अपने आप याद हो जाएंगे जो कि आपकी type की भी बहुत ज़्यादा helpful होगा मिलेंगे अगली वीडियो में thank you